आज के ये वीडियो उन लोगों के लिए होगा जिनको अलरड़ी YouTube पे चैनल है लेकिन वो घ्रोव नहीं हो पा रहा है और उन लोगों के लिए भी helpful होगा जो लोग YouTube पे अपना चैनल बनाना चाहते हैं और आगे बढ़ना चाहते है YouTube पे सही तरीके से चैनल बनाना बहुत important है विकॉज अगर आप सही तरीके से आपका YouTube का चैनल नहीं बनाते हो तो आप कितने भी वीडियो अगर अपलोड कर दोगे तो आपका चैनल आगे नहीं बढ़ेगा घ्रोव नहीं हो पाएगा इसी के वज़े से इस वीडियो का आप एंड तक देखना मैंने और एक वीडियो बनाई है जहाँ पर मैंने आपको बताया है कि YouTube पे आगे बढ़ने के लिए consistency कितनी important है अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आपके लिए मैं description में उस वीडियो की link डाल दूँगा अब YouTube चैनल क्रेट करने के लिए मैंने एक simple डाइगाम बनाई है जिससे मैं आपक को explain करना चाहूंगा कि YouTube चैनल क्रेट करने के कितने steps है सबसे पहले तो आपको Gmail account बनाना पड़ेगा उसके बाद में जैसे आप Gmail account बनाते हैं आपका YouTube चैनल तो बन जाएगा लेकिन उसमें कुछ important updates है वो update करने बहुत important होता है जैसे अगर आप सेटिंग में जाते हो तो कि लिए बहुत सारे लोग YouTube चैनल अपना mobile पर ही सेट करते हैं क्योंकि बहुत सारे लोग के पास में laptops वगर नहीं होता है इसी के वज़े से मैं आपको mobile पर कैसे आप आपका YouTube का चैनल क्रेट कर सकते हो यह मैं अभी सिखाऊंगा उसकी लिए सबसे पहले आपको जाना है YouTube प जैसे ही आप यू पर क्लिक करते हो आपको करना है स्विच अकाउंट पर क्लिक यहाँ पर प्लस आइकन अभी यहाँ पर जो लिस्स दिख रहे यह सारे मेरे चैनल अलड़ी बन चुक है मैं लेकिन आपके लिए नया फ्रेश चैनल बनाना चाहता हो इसके वाज़े से मैं य जैसे ही आप प्लस पर क्लिक करते हो आपको क्लिक करना है क्रियेट अकाउंट पर माइ परसनल यूज अभी आपको यहाँ पर आपका नाम देना है यूर फर्स नेम इजवाइभाव सातर नेक्स्ट यहाँ पर आपको प्रॉपर्ली आपका डेट ओवर्ट डालनी है जो मैं यहाँ पर डालता हूं 08 August 1994 तो यहाँ पर मुझे कुछ सजेशन्स मिले है कि वाइभाव सातर 014 सातर वाइभाव मैं अपना क्रेट ओन मेल आईडी करूंगा मैं यहाँ पर करूंगा वाइभाव सातर 99 अभी देखते हैं यह इमेल आडी अवेलेबल है या नहीं अवेल नहीं है मैं यहाँ पर डालता हूं 08 यह अवेलेबल है तो जैसे ही मेल आडी अवेलेबल होता है आपको यहाँ पर पासवर्ट सेट करना है अभी पासवर्ट सेट करते टाइम पर आपको यहाँ पर इंस्रक्शन दी है यहाँ पर आपको लिखा गया है कि Mixer of letters and numbers and symbols तो basically आ capital letter यूज करना है और आपको कुछ special characters यूज करने तो जैसे कि मैं यहाँ पर पासवर्ट सेट करते टाइम पर पहला जो पासवर्ट है वो caps में होगा आट आट उसके बाद में यह जो है यह सारे special characters है मैं यहाँ पर special characters यूज करूँगा जहाँ पर option आएगा आप सेव भी कर सकते हो पासवर्ट नहीं भी कर सकते हो मैं not now पर click करता हूं next अभी यहाँ पर आपको पुरा privacy पढ़ना है yes I agree जैसे अभी आप देख पा गयो कि जो म जैसी create channel पर click करता हूं आपको picture name and handle तो मैं यहाँ पर मेरी picture एक अच्छे से डाल दूँगा आपका नाम आपके channel को कौनसा नाम आपको देना है channel का नाम देते टाइम पर आपको आपकी जो नीश है जैसे आप take oriented channel बना रहे हो या फिर आप वी लॉक channel बना रहे हो तो उसके आपको आपके channel का नाम decide करना है यह make sure करना कि आपका जो channel का नाम है पहले YouTube पर किसी ने use नहीं किया होगा ताकि आपका जो नाम है वो unique रहे यहाँ पर आपके channel को नाम दे सकते हो अभी मैं एक वी लॉक channel बनाना चाहता हो in future अभी आपके सामने वो channel में बनाई देता हो तो हो गया मेरे channel का नाम यहाँ पर handle में भी मैं यहाँ पर automatically vlog available था तो मेरा जो handle है handle माने www.youtube.com slash आपका जो handle है उससे आपका identity होता है यहाँ पर अगर हो सके तो आपका Instagram ID भी आप use कोगे same handle आप use करना आपका Facebook का जो page होगा वो same URL का अगर होता तो अच्छा होगा because SEO point of you यह ज name and handle मैंने यहाँ पर set कर दिया है जैसे ही मैं अभी पीछे चला जाता हूं तो यहाँ पर आपको अभी आपका जो main account है वो set करना है अभी यह जो account है यहाँ पर सारी चीज़े नहीं होगी इसके वज़े से आपको जाना है Chrome में तो जैसे ही आपके Chrome browser में आप जाओगे जालना है youtube.com यहाँ पर आप क्लिक कीजिए switch account अभी जिस्ट में हमने जो channel बनाया था यहाँ पर आपको select करना है आपको click करना है YouTube studio पर वाइभव साथ तो वी लॉग create तो जैसे ही आप switch account पर click करते हो यह अभी आपका YouTube का channel दिख रहे है यहाँ पर आपको tick करना है desktop site पर जो अलड़ी मेरी tick हो चुकी है उसके बाद में आपको YouTube studio पर click करना है इसको press करके रखना है और यहाँ पर open in new tab in a group जैसे ही आप इसको click करोगे आप देख पाऊगे कि य यह window open हो गया तो यह जो YouTube studio है basically जैसे laptop में दिखता है उसी तरीके से आपके mobile में भी दिखेगा तो जैसे ही में open कर रहा हूं तो पहली बार मैंने मेरा YouTube studio open किया है इसी के वाज़े से यहाँ पर option आया click on continue अभी आपका सबसे important काम शुरू हो गया है अभी आपको click करना है setting पर जैसे ही आप setting में click करते हो जैसे मैंने आपको starting में ही बताया था तीन important options है general channel and upload defaults अभी general में यहाँ पर आपको currency select करने है जैसे हम लोग इंडिया में रहते हैं तो हम लोग यहाँ पर currency select करेंगी इंडिया इंडिया का जो currency है INR वो यहाँ पर हम लोग select करेंगे इंडियन र आनेंगे जैसे कि basic info में आपको आप कहां पर रहते हो यह बताना है यहाँ पर आपको select करना है इंडिया और यहाँ पर आभी keywords लालने है तो basically keywords आपके जो channel का नाम है वो सबसे पहले आपको यहाँ पर डालना है वाइभव सात्व वी लॉक यह हो गया मेरा एक keyword अभी मुझे आपके जो मेरा already existing channel है grow with webhaw वो channel भी मैं as a keyword यहाँ पर use करना चाहूँगा because कोई भी अगर grow with webhaw अगर select करते हो तो मैं चाहता हो कि यह मेरा vlog channel है यह भी दिखाई दे तो मैंने यहाँ पर basically जो मेरे नाम के related keywords है वो मैंने यहाँ पर add किये click next अभी आपको यहाँ पर थोड़ अभी advanced setting में यहाँ पर option दिया है do you want to set your channel as a made for kids तो यहाँ पर simply आपको no करना है और save करना है फिर से आपको click करना है setting पर channel feature eligibility अभी आप देख पा है कि जो पहला जो standard feature है वो automatically enabled हो चुका है second जो है intermediate features videos over 15 minutes custom thumbnail अभी यह जो second option है तो basically अगर आपको 15 minutes से जादा video डालना है तो उस आउजर था वहाँ पर आपको जाना है, Go on Setting, Channel, Advanced Setting, Channel, Feature Eligibility, जैसे ही मैंने मेरा जो Mobile Number है, वो वेरिफाइ कर दिया है, मेरा जो Second Option है, वो भी Eligible हो चुका है, जैसे ही मैंने मेरा Mobile Number वेरिफाइ कर दिया है, मेरा जो Second Option है, वो भी Enable हो चुका है, अभी मुझे तिसरा Option भी आप ID भी डालके आपका Verification कर सकते हैं, यहाँ पर आप ID डालना, Get Email, अभी मुझे email पर एक Link आई है, वो मुझे चेक करनी है, उसके लिए आपको जाना है Gmail पर यह देखिए, आपको YouTube के तरफ से एक email आ चुका है, यहाँ पर Start Verification पर क्लिक करना है, आपको पहले Confirm करना है, ज यहाँ पर Click Next, तो यहाँ पर आपको Simply आपका Pan Card है, उसका जो फोट है, वो यहाँ पर ऐसे Click करना है, और आपको Submit करना है, तो वो होने के बाद में, आपको जो Third Option है, वो भी आपका Enable हो जाएगा, उसके बाद में आपको जाना है Again Settings पर आपको Click करना है Channel पर फिर से आपको जाना है Setting पर, तो अभी हमारा General and Channel यह दोनो Options अभी Complete हो चुक है, अभी जो Important है वो है Upload Defaults, अभी Upload Defaults क्या होता है, यह अभी मैं आपको बता देता हूं, कि जब भी आप आपका Video Upload करते हों, तो आपको आपके Video में Title and Description देना होता है, तो कुछ ऐसी चीजे होती है, जो आप हमेशा आपकी Videos में डालना चाहते हो, जैसे कि Title में अगर आप यूस करना चाहते हो, आप आपका Name हमेशा यूस कर सकते हो, ताकि कोई भी अगर आपका Video Name से अगर Search कर रहा है, तो वो आप यहाँ पर Input कर सकते हो, प्लस यहाँ पर आप description डाल सकते हो, अभी description डालते प्लस यहाँ पर आप आपकी जो affiliate links है वो भी यहाँ पर आप by default सेट कर सकते हो, जैसे मेरा जो current channel है, यहाँ पर मैंने my affiliates links डाली है, प्लस जो भी मेरे जो editors है, मैंने उनकी details हमारे description box में डाली है, तो यह जो default चीज़ है, आप यहाँ पर पुट कर सकते हो, प्लस आप कुछ वाइब हो सातो भी एक hashtag उसकर सकते हो, जो मेरा existing channel है, उसका hashtag यहाँ पर डाल सकते हो, तो upload default में अगर आप देखोगे तो मेरा title and description में यहाँ पर सेव किया है, अभी जो हमारी captions की language है, वो English में हमें हमें रखनी है, तो यहाँ पर हम लोग English select करेंगे, English India, title and description language जो हमारी होती है, that is English, आप चाहते हो कि आपके वीडियो पर comment आए, definitely आप इसको enable रखना, आप इसको on रखना, और यहाँ पर आपको बस करना है, save, तो जैसे मैंने आपको बताया था कि जो हमारे settings के जो 3 options है, वो complete हो चुके है, अभी हमारे जो setting है, वो complete हो चुकी है, अभी इसके बाद म है, जो step है, वो है, customization की, तो customization करने के लिए, आपको click करना ही, 4 lines पर, जैसे आप 4 lines पर click करते हो, scroll down करके आपको customization का option आता है, जैसे आप customization पर click करते हो, आपको 3 options दिखेंगे, layout, branding and basic info, तो सबसे पहले, यहाँ पर option दिया है, channel trailer का, future video का, so basically channel trailer, यानि एक छोटा सा video बनाओगे जहाँ पर आप बता होगे कि यह channel पर आप कौन से content डालने वाले हो, कौन सी information शेयर करने वाले हो, तो यह basically channel trailer and feature videos में आएगा, यह अभी फिला लितना important नहीं है, इसमें आपके लिए जो important option है, वो है featured section का, जैसे आप मेरा YouTube का channel open करोगे, आपको सबसे पहले videos दिखेंगे, ज जिर मेरे जो normal videos है, वो दिखेंगे, यह वही option है, तो सबसे पहले अगर आप चाहते हो, कि आपका popular section है, वो सबसे पहले दिखेंगे, तो उसके लिए आप यह option पहले delete कर दो, तो सबसे पहले जैसे ही मेरा YouTube channel open होता है, तो popular videos दिखेंगे, उसके बाद में add section करके, आप short videos दिखा होगे, प्लस आप यहाँ पर कोई playlist आपकी एक अच्छी बनी हुई है, वो भी आप यहाँ पर दिखा सकते हो, तो basically आपको आपकी section में 3 चीज़े हमेशा रखनी है, popular videos, videos and आपके जो shots है, वो आपको यहाँ पर रखने है, उसके बाद में आपको click करना है branding पर, जै banner image, banner image यहाँ जैसे कि अभी यह जो मेरा YouTube channel है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे आप देख रहा हो कि जो उपर सबसे उपर जो दिख रहा है, यह है banner, जैसे मैं आपको बताया था, देखे सबसे पहले मेरे popular videos दिखते हैं, फिर videos दिख रहे हैं, फिर मेरी जो playlist है वो लोग set कर रहा है, तो यह banner आपको set करना है, तो basically आप video में watermarks भी डाल सकते हो, वो भी आप यहाँ पर set कर सकते हो, उसके बाद में आपको click करना है basic info पर, आपका channel का name, आपका handle है वो, और जो description आपने पहले डाला तो वो same description आपको यहाँ पर डालना है, यह है आपका channel का URL, यह actually आप अभी change नहीं कर सकते है, पहले option था इसको change करने का, links, links माने है, अगर आपके कोई website है, या फिर आपके Facebook के accounts है, वो यहाँ पर upload कर सकते हो, आपके Instagram handle आप यहाँ पर add कर सकते हो, ताकि आपके कोई भी YouTube channel को अगर visit करता है, आपके website है उसको visit कर पाएगा, आपके Instagram, social media, जो accounts है, उनको visit कर पाएगा, तो यहाँ पर मैं एक external link, आपको मैं दिखा देता हो कि कैसे डालना है, तो link title will be my website, यहाँ पर आप डालोगे, https.takeexports.log, तो मेरी जो website है, वो मैं यहाँ पर copy-paste कर लेता हूँ, takeexport, इसको आपको copy करने है, यहाँ पर जाना है, पेस्ट करन यहाँ आपको, एक आपको, यहाँ आपको, यहाँ पर आपको, प्लिश, जाना है, तो अभी आपको यूटुब चैनल है, वो completely ready हो चुकता है, तो अभी आप आप सीखना जाते हो कि कैसे video's बनाते है, कैसे editing करते है, कैसे आपको videos को upload करना है, कैसे आपको, थमनेज बनाने है तो आप comment box में मुझे पूछ सकते हो मैं definitely आपके लिए ऐसे वीडियो बनाऊंगा जो आपको help करेगा कि आपका जो YouTube चानल है उसको कैसे grow करना है उसको कैसे आगे बढ़ाना है अभी के लिए इतना ही दोस्तों अभी भी अगर आपने हमागे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लेना जल्दी से मिलते हैं अगले वीडियो पर जहीं दोस्तों